नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। विभिन्न राज्यों के छात्रों के द्वारा लगातार यह मांग की जा रही थी, मुझसे अनुरोध किया जा रहा था कि मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के साक्षात्कार के लिए कुछ और लेक्चर्स लेकर आऊँ। तो उसी श्रृंखला में मेरा आज का लेक्चर फिर मैं लेकर आया हूँ कि असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के लिए साक्षात्कार की तैयारी कैसे करें। इसके पहले भी मैं कुछ लेक्चर्स मैंने अपलोड किए हैं जिस पर मैंने डूज एंड डोंट्स पर चर्चा किया है कि साक्षात्कार के लिए क्या पहने, कैसा आपका बॉडी लैंग्वेज होना चाहिए, किस तरह कपड़ा आपको पहनना है और किस प्रकार से बेसिक आपको तैयारी करनी है। उसके आगे की श्रृंखला में मैं कुछ उससे एडवांस स्टेज की बातें बताऊंगा और यह सब कुछ मेरे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पर आधारित है, जो मैंने अनुभव किया, जो मैंने साक्षात्कार के दौरान देखा। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि यह लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। और मेरे चैनल के बहुत सारे छात्र और लगभग सभी छात्र जिन्होंने असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम जो दिया हुआ है लिखित परीक्षा, तो उसके बाद साक्षात्कार में सफल होंगे और मेरे चैनल पर यहाँ पर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि आप सफल हो चुके हैं। वही मेरे लिए मेरे जीवन की सबसे बड़ी खुशी होगी। तो चलिए आज मैं चर्चा करता हूँ आगे साक्षात्कार का उद्देश्य क्या है, जिसको हम आजकल पर्सनालिटी टेस्ट कहते हैं या फिर व्यक्तित्व परीक्षण कहते हैं। एक बात आप, आपको मैं शुरुआत में ही बता देता हूँ, यदि आप असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी के साक्षात्कार तक पहुँचते हैं, इसका तात्पर्य यह है कि आपने बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम किया है और आपने एक नहीं कई स्टेज पार किए हैं। एक तो यूजीसी नेट का एग्जाम आपने क्लियर किया हुआ है, या फिर आप पीएचडी किए हुए हैं, या फिर आप सेट एग्जाम आपने निकाला हुआ है। तो इस प्रकार आपने बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम किया है। इसके बाद आपने फिर से पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम दिया है, रिटर्न एग्जाम, उसके बाद यहाँ पर पहुँचे हैं। तो आपको अपनी प्रतिभा पर किसी भी प्रकार का संदेह नहीं होना चाहिए, तो क्योंकि सफलता और असफलता हमारे हाथ में नहीं होता है। यदि किसी कारणवश से आप असफल भी हो जाते हैं तो आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप में इतनी प्रतिभा और इतनी क्षमता है कि आप कहीं ना कहीं इससे बेहतर या इसके समकक्ष जगह अपने आप को पाएंगे। क्योंकि परिणाम हमारे हाथ में नहीं रहता, हम सिर्फ कर्म कर सकते हैं। इस बात का हमेशा ध्यान में रखिए। और दूसरी बात, आपका भी रिजल्ट निकला नहीं होगा तो उसका इंतज़ार मत करिए, है ना। आपके भले ही पेपर अच्छे बने हैं, नहीं बने हैं, वो अलग मामला है। आपको साक्षात्कार की तैयारी तुरंत ही चालू कर देनी है। तो साक्षात्कार का मतलब क्या होता है? वास्तव में जो इंटरव्यू, इंटरव्यू जो होता है, जो साक्षात्कार होता है, पर्सनालिटी टेस्ट, उसके जो मार्क्स है सिर्फ आपके मेरिट पर फर्क पड़ता, पड़ता है, लेकिन आपके चयन को कौन डिसाइड करता है? रिटर्न में जो आपके मार्क्स हैं वो आपके चयन को डिसाइड करता है। क्योंकि साक्षात्कार के लिए कोई न्यूनतम अंक की अर्हता नहीं रहती है कि आपको इतना अंक ही चाहिए, पास या फेल वाला कोई यहाँ पर कॉन्सेप्ट नहीं रहता है। तो साक्षात्कार वास्तव में व्यक्तित्व का परीक्षण है कि जिस पद के लिए आपकी भर्ती की जा रही है, जिस पद के लिए आपका चयन किया जा रहा है, वास्तव में बोर्ड यह देखता है कि आप उस पद के योग्य हैं कि नहीं है, और साक्षात्कार के जो नंबर होते हैं वे आपके मेरिट के जरूर प्रभावित करता है, लेकिन आप ये मत सोचिए कि खाली साक्षात्कार के नंबर के आधार पर ही आपका चयन हो जाएगा। वास्तव में जो लिखित परीक्षा के जो अंक होते हैं वे यहाँ पर ज़्यादा निर्णायक सिद्ध होते हैं, जैसा मेरा व्यक्तिगत अनुभव है। इसके बाद है साक्षात्कार का उद्देश्य क्या होता है? व्यक्तित्व का परीक्षण करना। इंटरव्यू को आजकल हम पर्सनालिटी टेस्ट कहते हैं, व्यक्तित्व का परीक्षण मतलब उस पद के लिए जिसके लिए आपका चयन किया जा रहा है किस किस प्रकार के गुणों की आवश्यकता होगी। तो बहुत सारे गुण होते हैं किसी व्यक्ति में, असिस्टेंट प्रोफेसर आप बनने जा रहे हैं तो मुख्य रूप से एक शिक्षक में, एक असिस्टेंट प्रोफेसर में क्या-क्या गुण होने चाहिए। पहला तो यह है कि उसमें अध्ययन और अध्यापन में रुचि होनी चाहिए। पहला गुण यह हो गया जो आप में होना चाहिए। निश्चित रूप से आपने एग्जाम दिया है और क्वालिफाई किया तो यहाँ तक पहुँचे हैं, तो अध्ययन और अध्यापन में आपकी रुचि होनी चाहिए। यह पहला गुण है जो बोर्ड आप में देखेगा। इसके बाद है शोध में रुचि। शोध में मतलब अनुसंधान में रुचि आपकी होनी चाहिए, क्योंकि आगे आपको प्रमोशन के लिए भी पीएचडी करना पड़ेगा, कुछ लोगों को पीएचडी करवाना पड़ेगा यदि आप गाइड बन जाते हैं, तो शोध और अनुसंधान में आपकी रुचि होनी चाहिए। इसके बाद नेतृत्व क्षमता। एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है? वह एक नेता होता है, एक लीडर होता है, एक पीढ़ी को दिशा देता है। तो नेतृत्व करने की क्षमता है कि नहीं, यह बोर्ड आप में देखेगा। इसके बाद धैर्य है कि नहीं, मतलब आप बहुत ही धैर्यपूर्वक आप अपने छात्रों की बातों को सुनते हैं, उनका जवाब देते हैं, है ना, मतलब इरिटेट नहीं होते और उनके जो शंका शंकाओं का समाधान करते हैं कि नहीं। तो ऐसे प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछे, इसमें पूछे जाएंगे साक्षात्कार के दौरान, जो आपको इरिटेट करने वाले भी हो सकते हैं। इसके बाद संयम, आप में संयम है कि नहीं। फिर इस बार कुशल वक्ता या वक्तृत्व कला, कुशल वक्ता होना चाहिए। एक शिक्षक के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है? उसका जो बॉडी लैंग्वेज है, उसका जो व्यक्तित्व है, खासकर बोलने की शैली, बोलने की कला, उसका बॉडी लैंग्वेज। शिक्षक को खाली ऐसे बोलते नहीं रहना पड़ता जैसे मैं आपको यूट्यूब में बोल रहा हूँ, उसको बॉडी लैंग्वेज का भी प्रयोग करना होता है, है ना, भाव भंगी, भाव भंगिमा का भी प्रयोग करना पड़ता है, और उसको एक अच्छा वक्ता होना बहुत ही जरूरी है, जरूरी है एक अच्छे शिक्षक बनने के लिए। इसके बाद जिज्ञासु स्वभाव का होना चाहिए, आपके मन में जिज्ञासा भी होनी चाहिए, नई नई चीज़ों को जानने की इच्छा होनी चाहिए, क्योंकि जो जिसमें जिज्ञासा होगी वही अच्छा छात्र होगा, वही अच्छा शिक्षक होगा। इसके बाद जुझारू होना चाहिए, कभी नहीं हार मानने वाला। जैसे आपको हर छात्र को लेकर चलना है साथ में, कक्षा में जो सबसे पीछे बैठा हुआ छात्र है, जो सबसे पीछे चल रहा है, उसको भी साथ में लेकर चलना है, उसको उसके हाल पर नहीं छोड़ देना है, मतलब कभी नहीं हार मानने वाला होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आत्मविश्वास से भरा हुआ होना चाहिए, क्योंकि आज जिस दौर में आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हैं, जिस दौर में आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, उसमें छात्रों के पास ज्ञान के बहुत सारे स्रोत आजकल विद्यमान हैं।
इंटरनेट से बहुत सारी चीज़ें में पढ़ लेते हैं या फिर यूट्यूब में बहुत सारे अच्छे अच्छे शिक्षक यहाँ पर आकर पढ़ा रहे हैं, विद्वान शिक्षक, तो उनका लेक्चर सुन लेते हैं। तो आपके लिए बहुत ही चुनौती भरा काम है, इसलिए आप में इतना आत्मविश्वास होना चाहिए। घर से पढ़कर जाना है आपको, आपको आत्मविश्वासी होना है। तो ये सब गुण हैं कि नहीं, इन्हीं का परीक्षण आप में किसमें होता है, इंटरव्यू के दौरान होता है। साक्षात्कार का उद्देश्य होता है उस पद के लिए जिस पद के लिए आपका चयन होने वाला है, योग्य अभ्यर्थी की तलाश। इसके बाद मैं आगे आता हूँ। जैसे आपका लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित हो गया, आज जैसे आपका लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित होता है, उसके लगभग दो माह के अंदर आपका व्यक्तित्व परीक्षण होगा, इंटरव्यू होगा या फिर पर्सनालिटी टेस्ट दो माह के भीतर प्राय हो जाता है, ऐसा मेरा अनुभव है। इसके बाद इस बीच आपको क्या करना है, अपने सभी दस्तावेज जितने भी आपके मार्कशीट हैं, जिसे आप अंक सूची कहते हैं या फिर डिग्री, यूनिवर्सिटी से आपको डिग्री मिलती है, मार्कशीट अलग मिलती है, डिग्री अलग मिलती है, डिग्री डिप्लोमा नहीं मिला तो आप निकलवा लीजिए इस बीच में। और आधार कार्ड या जितने भी आपके दस्तावेज हैं, इनको आप बहुत अच्छे से आप तैयार करके एक फाइल में रख लीजिए। एक अच्छी सी फाइल ज़रूर रखिए, एक अच्छी सी फाइल में विधिवत रूप से जमा कर, मतलब टेंथ और ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, पीजी, नेट और सेट के सर्टिफिकेट, आधार कार्ड और जितने भी आपके दस्तावेज होंगे, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जितने भी सरकारी दस्तावेज हैं, एक सिंगल फाइल में आपको व्यवस्थित तरीके से आपको जमा लेना है। और ढाई तीन सौ रुपये में आपको एक फाइल मिल जाएगी, फोल्डर मिल जाएगा, उसमें आपको फाइल में बहुत अच्छे तरीके से आपको जमा लेना है। इसके बाद है, इस दौरान आपको अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना है। आप अपनी पर्सनैलिटी को आपको अच्छा करना है पहले से, जैसे बोलने की क्षमता है, बोलने की शैली है, जो उच्चारण है, इस पर आपको काम करना है। अब पर्सनालिटी से मतलब अंदर और बाहर दोनों की बातें हो रही हैं। बाहर, बाहरी व्यक्तित्व तो यह है कि आप कौन सा कपड़ा पहनकर जाएंगे, ये तो मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। यहाँ पर इस बीच थोड़ा प्रयास करिए कि आप थोड़ा पहले से बेहतर हो जाएं। और पहले से बेहतर कैसे होंगे? चार लैंग्वेज स्किल्स होते हैं, listening, speaking, reading and writing. सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो इनका आप बार बार अभ्यास करें। यह मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप भाषा के शिक्षक बनने जा रहे हैं, हिंदी साहित्य और हिंदी भाषा के शिक्षक बनने जा रहे हैं, इसलिए आपका भाषा विज्ञान में भी रुचि होनी चाहिए, साहित्य में भी रुचि होनी चाहिए, भाषा में भी रुचि होनी चाहिए, आपका उच्चारण शुद्ध होना चाहिए, बोलने की शैली, बोलने की क्षमता भी अच्छी होनी चाहिए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप अपनी पर्सनालिटी को ग्रूम करें। हालांकि ये एक दिन में नहीं होता, दो माह में नहीं हो जाएगा, लेकिन कुछ पहले से जो आप में कमियां हैं या जो आपके मित्र बार बार टोकते होंगे कि आपका उच्चारण शुद्ध नहीं है, तो इसको आपको प्रयास करना है। इसके बाद आपको समसामयिक इस भी जितने भी पेपर, जो भी आप हिंदी के स्तरीय जो समाचार पत्र हैं, इनके समसामयिक जो घटनाक्रम है, है ना, और करंट अफेयर्स हैं, और विशेष विशेष रूप से संपादकीय जो है, एडिटोरियल है, इसको आप डेली पढ़ें।
एडिटोरियल पढ़ने से आपका दो फायदा होगा, एक तो आपकी भाषा शुद्ध होगी, परिमार्जित होगी। और हिंदी साहित्य के छात्र हिंदी साहित्य के असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हैं तो आपसे यह अपेक्षा की जाती है कि आपका उच्चारण शुद्ध होगा और समसामयिक घटनाओं की आपको अच्छी जानकारी होगी। तो इसको पढ़ने से आपकी भाषा शुद्ध होगी, परिमार्जित होगी। तो इसलिए आपको समसामयिक विषयों पर जो एडिटोरियल या लेख आ रहे हैं संपादकीय, इसको आपको निरंतर पढ़ना है। तो एक दो घंटा आप न्यूज़पेपर पढ़ने की आप आदत डाल लीजिए। ऑनलाइन भी बहुत सारे पेपर्स आपको मिल जाएंगे। अब आपको मैं खर्चे में नहीं ला रहा हूँ कि आप ये खरीद लिए वो खरीद लिए खरीद लीजिए। बेसिक चीज़ों को आपको मैं बता रहा हूँ। बाकी आप इंटरनेट अगर आपके अप्रोच में है तो बहुत ही आसानी से आप राष्ट्रीय स्तर के समाचार पत्रों को पढ़ सकते हैं। इसके बाद आप अपने शुद्ध उच्चारण पर ध्यान दें। अपना उच्चारण आपको शुद्ध करना है, आपको प्रयास करना है, अपने आप को ग्रूम करना है इस दो महीने में, और अपने विचारों की स्पष्टता पर जोर दें। किसी मामले में यदि आपको विचार रखना है तो कोई असमंजस या फिर बिना आत्मविश्वास जैसे कोई भावना आप में परिलक्षित नहीं होनी चाहिए। विचारों की स्पष्टता पर आपको जोर देना है, आप जो भी बोल रहे हैं उस पर आपको टिके रहना है। इसके बाद अब बोर्ड में आता हूँ, बोर्ड का सेटअप कैसे रहता है। तो बोर्ड क्या है, जैसे पीएससी के जब बोर्ड में आप जाएंगे तो वहाँ पर तीन चार बोर्ड रहते हैं। मतलब पीएससी में तो एक चेयरमैन अलग होते हैं, अलग मामला है, लेकिन जो ये बोर्ड होता है कि इस इनके बोर्ड में आपका साक्षात्कार है, इनके बोर्ड में आपका साक्षात्कार है, जैसे आप यूपीएससी में सुनते हैं, वैसे ही आपके तीन चार बोर्ड होंगे और उस बोर्ड में भी एक चेयरमैन होते हैं जो प्राय पीएससी के चेयरमैन होते हैं या फिर उनके मेंबर होते हैं, या फिर जिनको अध्यक्षता की जिम्मेदारी दी है उस बोर्ड की, वो उसके चेयरमैन होते हैं। और चार पांच अन्य विद्वान होते हैं जो हिंदी साहित्य के प्रोफेसर होते हैं प्राय, या फिर हिंदी के बहुत बड़े जाने माने विद्वान होते हैं, ये होते हैं। तो वहाँ कैसे करना है, क्या करना है, मेरे पिछले दो एपिसोड आपने देखा होगा तो आपको पता होगा आपको कैसे वहाँ पर जाकर अभिवादन करना है, कैसे अंदर बैठना है। मैं उनका सेटअप बता रहा हूँ कैसे रहता है। तो वे बारी बारी से प्रश्न पूछते हैं। सबसे पहले जो चेयरमैन है वे आपसे बात करेंगे, कुछ औपचारिक तरीके से प्रश्न पूछेंगे, आपका इंट्रोडक्शन वगैरह, और उस उनके बाद में बारी बारी से वो बोलेंगे कि अब आप पूछिए। तो जो दूसरे प्रोफेसर होंगे या दूसरे जो हिंदी के विद्वान होंगे तो वो प्रश्न पूछेंगे। एक समय में एक ही व्यक्ति प्रश्न पूछेंगे, बाकी शांत रहेंगे। तो आपको उनको देखकर, मतलब आपको घूर कर नहीं देखना है, उनको देखकर आपको उनको जवाब देना है। और यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं, यहाँ यह आपके ज्ञान का परीक्षण नहीं है कि आपको कितना नॉलेज है, हर प्रश्न का जवाब आपको आना ही चाहिए या फिर कोई जवाब नहीं आया तो आप घबराएंगे, ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर जो माहौल रहता है बहुत ही कूल रहता है, बहुत ही अच्छा माहौल रहता है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। पीने के लिए पानी भी रखा रहता है, परमिशन लेकर आप पानी भी पी सकते हैं। तो आपको तनाव लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो होना है वह आपके लिखित परीक्षा में डिसाइड हो चुका है। या थोड़ा मोड़ा अंतर पड़ेगा, थोड़ा मोड़ा हो सकता है आपका मार्क्स अच्छे हैं या फिर कुछ चूक रहे हैं तो वहाँ पर आपको फ़ायदा पहुँचा देगा। तो आप बिल्कुल निश्चिंत भाव से जाएँ, बिल्कुल कूल माइंड से जाएँ। कभी भी आप ये मत सोचें कि मेरा क्या होगा, उस समय आप चयन होगा नहीं होगा, इस बारे में बिल्कुल भी ना सोचें, बिल्कुल भी तनाव ना लें। तो बिल्कुल आप रिलैक्स रहें, बिल्कुल सामान्य रहें और धैर्य और संयम बिल्कुल बनाए रहें, बहुत कूल रहें। आपको टेंशन लेने की, तनाव लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यदि आप किसी प्रश्न का जवाब नहीं दे पाते हैं या दो तीन प्रश्नों का भी लगातार आप जवाब जवाब नहीं दे पाते हैं तो क्षमा चाहता हूँ महोदय, क्षमा चाहता हूँ सर या मैडम, मुझे पता नहीं है, या आप बहुत ही उससे बोल सकते हैं। तो टेंशन बिल्कुल आपको नहीं लेना है। इसके बाद जनरल टाइप का जो क्वेश्चन होता है, अभी पिछले बार मैंने जो लेक्चर इसमें अपलोड किया था, एक कैंडिडेट का यहाँ पर कमेंट आया होता है एक स्टूडेंट का कि मेरी बहन का चयन हुआ है, अब ऐसा प्रश्न कभी नहीं उनसे पूछा ही नहीं गया। तो इस टाइप का मैं मैं कमेंट नहीं चाहता यहाँ पर, फालतू बकवास के लिए मेरे चैनल में कोई जगह नहीं है। तो मैं जो बता रहा हूँ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है आप लोगों की सुविधा के लिए, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इस टाइप के जो कमेंट्स करते हैं मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसकी बहन का सिलेक्शन हुआ था, उसमें नहीं पूछा गया, तो अब मैं सिर्फ आपको गाइड कर रहा हूँ कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। और ये कोई ऐसा ही पूछा जाएगा, यही प्रश्न आपसे पूछेंगे ज़रूरी नहीं है। जो मैंने फेस किया, जो मैंने देखा, वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। शुरुआत कहाँ से होती है आमतौर पर? आपका नाम, तो वो पूछेंगे आपका नाम का अर्थ क्या है। जनरल टाइप के क्वेश्चन हैं जो प्राय पूछे जाते हैं, खासकर यदि नाम का कुछ अलग टाइप का नाम है तो। जैसे आपने अपने नाम बता दिया, जैसे मैंने अपने नाम बता दिया मेरा नाम भूपेंद्र है, तो बोलेंगे भूपेंद्र शब्द का अर्थ क्या होता है। ये इसलिए पूछ सकते हैं क्योंकि आप हिंदी के छात्र हैं। मुझे जवाब देना है कि भाई इसका संधि विच्छेद करेंगे तो राजा इंद्र होता है, या फिर धरती का स्वामी धरती का राजा होता है, या फिर राजाओं का राजा होता है जिसे हम शहंशाह कहते हैं। एक बात यह हो गई। जैसे आप उत्तर देंगे, आपके उत्तर से फिर एक प्रश्न बनेगा, आपके नाम से कौन-कौन से और अन्य प्रसिद्ध व्यक्ति हैं भारत के। जैसा भूपेंद्र करके एक बहुत बड़े गायक हुए हैं, और भूपेन हजारिका हैं जो असम के बहुत बड़े गायक हैं मेरे नाम से। मतलब मैं आपको जनरल आइडिया दे रहा हूँ। इस तरीके से प्रश्न जैसे आप उत्तर देंगे तो इस तरह आपके उत्तर से ही पुनः प्रश्न बन जाता है। इसके बाद जो आपके आपका जो बायोडाटा है कि आपने कहाँ से पढ़ाई की, किस परीक्षा में कितने अंक रहे, इस पर ढेर सारे प्रश्न होंगे। प्रश्न हो भी सकते हैं, नहीं हो भी सकते हैं। तो ये बायोडाटा को आपको थारोली तैयार कर लेना है। कई बार आप देखेंगे कि टेंथ में आपके मार्क्स बहुत अच्छे हैं, ट्वेल्थ में आपके मार्क्स कम हो गए हो गए हैं, या फिर ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स हैं, ग्रेजुएशन में कम हो गया है, या फिर बढ़ गया है। खासकर जो कम हो गया है, मतलब कैसे कुछ विसंगति दिखाई दे रही है यहाँ पर कि मार्क्स में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है। तो ये सब आपको तैयार करना है। सिर्फ वो ये जानना चाहते हैं कि हमारा जो कैंडिडेट है वह किस प्रकार संतुलित ढंग से अपने प्रश्नों का जवाब देता है, है ना, कितनी मैच्योरिटी है उसमें। तो जैसे आपका कहीं पर परसेंटेज कम है या कोई परेशानी रही होगी तो आप बता सकते हैं कि महोदय ये परेशानी आ गई थी तो मैं ढंग से पढ़ नहीं पाया तो मेरा प्रतिशत यहाँ पर कम हो गया। तो इस टाइप का आपका जवाब तैयार करना है और एक का जवाब दूसरे के लिए लागू नहीं होता, यहाँ पर आपको स्वयं तैयार करना पड़ेगा। इसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो विद्यालय है अथवा कॉलेज है, प्रायः जहाँ जिस विद्यालय में हम पढ़ते हैं, जिस स्कूल या कॉलेजेस में हम पढ़ते हैं, वह प्रायः किसी न किसी महान विभूति के नाम पर होता है।
तो आपको उनके विषय में थोड़ी बहुत जानकारी अवश्य होनी चाहिए कि ये किसी भी जिस विभूति, जिस महान आत्मा के नाम से आपके, जैसे Swami Vivekananda higher secondary school है, तो स्वामी विवेकानंद के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद आप जिस स्कूल या कॉलेजेस में पढ़े हैं वहाँ कोई अन्य महान व्यक्तित्व पढ़कर निकले हैं, मतलब ऐसा पूछा जा सकता है इसलिए बता रहा हूँ, है ना, तो उसको भी आपको उनके बारे में तैयार करना है आपको प्रश्न। हाँ, इसके बाद है आपकी हॉबी क्या है, और आपकी हॉबी जो भी हो, प्राय हॉबीज़ है, आपकी रुचि क्या है, किस विषय में आपकी रुचि है, आपकी हॉबी है, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रकार तैयार करिए कि हॉबी से रिलेटेड कोई प्रश्न पूछे जाते हैं आपसे तो उससे बन जाए। जैसे क्रिकेट आपकी हॉबीज़ है, हॉबीज़ है तो आपसे ढेर सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कोई मेंबर यदि उसमें से हॉबीज़ उसकी क्रिकेट से मैच करते हुए हॉबी हो तो, या फिर आप ड्राइंग पेंटिंग करते होंगे, सिंगिंग करते होंगे, तो इस क्षेत्र में जो नामचीन व्यक्ति हैं, जो प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, जो उनके रिकॉर्ड्स हैं या फिर अवार्ड वगैरह हैं, इन सबको आपको अच्छे से तैयार करना है। तो आप यदि हॉबीज़ बता रहे हैं कोई भी हॉबी, तो आपको क्या करना है, हॉबीज़ को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है, यह आप हमेशा ध्यान में रखिए। इसके बाद ये जनरल टाइप का क्वेश्चन है कि आजकल तो करियर के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, करियर के बहुत सारे विकल्प अवेलेबल हैं, तब आप असिस्टेंट प्रोफेसर ही क्यों बनना चाहते हैं, है ना। तो ये भी, या फिर यदि आप पहले से कोई जॉब कर रहे हैं, जॉब छोड़कर यहाँ पर आना चाहते हैं, तो पूछ सकते हैं कि भाई वो जॉब छोड़कर आप यहाँ पर क्यों आना चाहते हैं। तो इसका जनरल टाइप का आंसर रहता है कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर ही क्यों बनना चाहते हैं। आप बता सकते हैं कि मेरी अध्ययन और अध्यापन में बहुत ही रुचि है, मैं पढ़ना और पढ़ाना बहुत पसंद करता हूँ, साथ ही मेरी हिंदी साहित्य में भी रुचि है, तो इस क्षेत्र में मुझे जीवन भर पढ़ने और पढ़ाने का अवसर मिलेगा, साथ ही मैं हमेशा युवाओं के संपर्क में रहूँगा, तो एक मुझे खुद ही ऊर्जा का अनुभव होगा। इस प्रकार आपको अपनी बात को जस्टिफाई करनी है कि भाई आप इस फील्ड में क्यों आना चाहते हैं। आपका जवाब इससे अलग भी हो सकता है, मेरे से बेहतर भी जवाब आप दे सकते हैं। सिर्फ मैं आप लोग को उसके लिए सांकेतिक रूप से बता रहा हूँ कि आपकी इसमें रुचि है, पठन पाठन में आपकी रुचि है, अध्ययन अध्यापन में आपकी रुचि है, पढ़ने पढ़ाने में आपकी रुचि है, ये तो प्रथम बात हो गई। दूसरी बात क्या है, आपको शोध और अनुसंधान, अनुसंधान में रुचि है, रिसर्च में रुचि है, इसलिए आप इस क्षेत्र में आना चाह रहे, चाह रहे हैं। जीवन भर आपको पढ़ने और पढ़ाने का मौका मिलेगा, युवा शक्ति के संपर्क में रहेंगे। तो इस प्रकार के आप अपना जवाब आप अपने हिसाब से तैयार कर लीजिए, मैं जनरल टाइप का बता रहा हूँ। इसके बाद एक और भी प्रश्न होता है जो आजकल प्रायः पूछा जाता है, यदि आपका चयन नहीं हुआ तो आप क्या करेंगे। तो ये जैसे आपके अटेम्प्ट बचे हुए हैं तो आप बता सकते हैं कि सर इस बार यदि मेरा चयन नहीं होता है तो मैं पुनः तैयारी करूंगा और मैं दोबारा चयन हो जाऊँ, मतलब भविष्य में मैं चयन, चयनित हो जाऊंगा, इस बार यदि नहीं होता तो मैं पुनः तैयारी करूंगा। या फिर यदि आपका लास्ट अटेम्प्ट है तो आप बोल सकते हैं कि मैं कोई और विकल्प देखूंगा फिर, है ना। ऐसा नहीं कि मेरा चयन नहीं हुआ तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई।
इसके बाद ये आप चूँकि साहित्य का आप दे रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर का आप दे रहे हैं, तो ये कॉमन क्वेश्चन है कि आपके प्रिय कवि कौन है, आपके प्रिय लेखक कौन है, और साथ ही साथ आपको उनकी रचनाओं के बारे में तैयार करना पड़ेगा, ठीक है ना। विशेष रूप से मैं बता रहा हूँ आपका यूनिवर्सिटी का जैसे कोई नाम है जो महान विभूति के नाम पर रहता है, एक और बता दूँ, बीच में छूट गई थी बात। जैसे कि छत्तीसगढ़ में एक यूनिवर्सिटी है गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी, छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी है। अब वहाँ से यदि आप पढ़कर निकले हैं तो आपसे पूछा जाएगा कि आप कहाँ से पढ़े हैं, गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी से। तो गुरु घासीदास कौन है? तो गुरु घासीदास बाबा सतनाम पंथ के प्रवर्तक हैं छत्तीसगढ़ में। तो उनका जन्म हुआ था गिरौदपुरी धाम में। और अभी हाल ही में फिर वो पूछ सकते हैं आपसे कि गिरौदपुरी धाम हाल ही में क्यों चर्चा में रहा, तो वहाँ पर उनका एक स्मारक बना हुआ है, है ना, उनके धार्मिक जो धार्मिक तीर्थ स्थल है गिरौदपुरी, तो वहाँ पर कुछ तोड़फोड़ कर दिया गया था सामाजिक तत्वों के द्वारा उनके पूजा स्थल में। तो यहाँ पर एक आंदोलन हुआ था, बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था बलौदा बाजार में। तो इस तरह मतलब कंटेम्प्रेरी चीज़ों को आपको जानना है, ये सिर्फ नमूने के लिए आपको बता रहा हूँ, और इस तरह आपको तैयार करना है। इसके बाद आपके प्रिय कवि कौन है और प्रिय लेखक कौन है, तो इस पर आपको प्रश्न निश्चित रूप से तैयार करना है, क्योंकि हिंदी साहित्य के आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हैं तो इसको तो आपको तैयार करना ही पड़ेगा। प्रिय लेखक कौन है, प्रिय कवि कौन है, उनकी रचनाएं कौन सी है, क्या उनको कोई अवार्ड वगैरह मिला हुआ है क्या, यह इसके बाद हो गया। और एक बात हमेशा ध्यान में रखिए, आप जो उत्तर देंगे उसमें से पुनः प्रश्न तैयार होता है। साक्षात्कार में या फिर इंटरव्यू पर्सनालिटी टेस्ट में कि यह सामान्य सी बात है कि जो आपको प्रश्न पूछेंगे आपसे, फिर आप उत्तर देंगे, तो उस उत्तर से आपको क्या है, पुनः प्रश्न तैयार होता है। तो आपको संक्षेप में सारगर्भित ढंग से उत्तर देना है, बहुत ज़्यादा अपने उत्तर को लंबा नहीं खींचना है, बहुत ही सामान्य बने रहना है। और जिस भी, अ, मेंबर ने, इंटरव्यू बोर्ड के मेंबर ने आपसे प्रश्न पूछा है, उनकी आंखों में आंख डालकर जवाब देना है, लेकिन घूरना नहीं है। बहुत प्यार से आपको उनके, मतलब ये आत्मविश्वास शो करता है। यदि आप आंखों में आंख डालकर बात नहीं करते हैं तो यह पता चलता है कि आप इधर उधर देख रहे हैं, नज़रें चुरा रहे हैं, मतलब आप में कॉन्फिडेंस नहीं है, या फिर जो आप बात बोल रहे हैं उसके बारे में आप पूरी तरह से कन्फर्म नहीं है, आप में आत्मविश्वास नहीं है। इसके बाद मतलब ये ध्यान में रखिए कि आपके उत्तर से ही प्रश्न बनते चले जाएंगे, इसके लिए आपको मेंटली रेडी रहना है। जैसे आप उत्तर देंगे उसी में से प्रश्न बनते चले जाएंगे। इसके बाद एक और बात है, यहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं अनएक्सपेक्टेड टाइप के, जैसे कामायनी की प्रथम पंक्ति क्या है, नहीं मुझे पूछा गया था कामायनी की प्रथम पंक्ति क्या है, या फिर गोदान उपन्यास में गोदान के रूप में कितने पैसे दिए गए, गोदान के रूप में कितने पैसे या कितने रुपए दिए गए, तो इस टाइप के प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। एक और, चूंकि ये असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में अदर स्टेट्स के कैंडिडेट भी शामिल होते हैं, कुछ कैंडिडेट्स अदर स्टेट के भी रहते हैं, जैसे मध्य प्रदेश के कैंडिडेट हैं वो राजस्थान में परीक्षा देंगे, राजस्थान वाले यहाँ एमपी में आकर परीक्षा देंगे। तो जिस राज्य के असिस्टेंट प्रोफेसर का इंटरव्यू है उस राज्य के सामान्य ज्ञान की अच्छी तरह से आपको जानकारी होनी चाहिए। तो जिस भी राज्य, जिस भी राज्य के इंटरव्यू के लिए, साक्षात्कार के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, उस राज्य का जो सामान्य ज्ञान जो आप पहले भी पढ़े होंगे उसको आपको अच्छी तरह से तैयारी कर लेना है।
इसके बाद जो अगला पॉइंट है, समसामयिक घटनाक्रम अथवा करंट अफेयर्स पर ध्यान दें। साक्षात्कार में आपसे यह अपेक्षा की जाती है, पर्सनालिटी टेस्ट में व्यक्तित्व परीक्षण के दौरान आपसे यह अपेक्षा की जाती है कि आप समसामयिक घटनाओं के बारे में बहुत अच्छी जानकारी रखते हैं और उनके बारे में अपनी विचार व्यक्त कर सकते हैं, क्योंकि समाज के आप प्रबुद्ध नागरिक हैं, आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हैं, तो आपको चूंकि साहित्य जो होता है समाज का दर्पण होता है, इसलिए समसामयिक घटनाओं के बारे में आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए। इसलिए आप करंट अफेयर्स हैं या फिर कोई विवादित मामले हैं, उनको आप अच्छी तरह से तैयार कर लें, उन पर अपने विचार अथवा दृष्टिकोण आप तैयार कर लें। इसके बाद समकालीन कवियों और लेखकों के बारे में जानकारी। कुछ हमारे समकालीन कवि अथवा लेखक होते हैं जिनको हाल फिलहाल में कोई पुरस्कार वगैरह मिला हुआ है, या फिर वर्तमान समय में आपके कोई प्रिय कवि या लेखक हैं, या फिर कोई ऐसे लेखक या कवि हैं भारत के जिनको अभी हाल के दिनों में कोई पुरस्कार वगैरह मिला हुआ है, तब आपको उन सब की जानकारी होनी चाहिए। ये तो हो गया। इसके बाद उच्च शिक्षा से जुड़े हुए जितने भी संस्थान हैं और जितने भी सुधार हो रहे हैं हाल हाल ही में, हाल के दिनों में जितने भी सुधार हुए हैं उच्च शिक्षा के क्षेत्र में और उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई बहुत सारी जो भी संस्थाएं हैं, उन संस्थाओं की स्थापना कब हुई है, उनके अध्यक्ष कौन है, उनका काम क्या है, उनका उद्देश्य क्या है, इन सब चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। मैं एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए बता देता हूँ, जैसे रूसा है, आर यू एस ए, इसका नाम है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। तो ये रूसा क्या है, इसका क्या काम है, कब गठन हुआ था, ये सब आपको पढ़ लेना है। इसी प्रकार यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के वर्तमान चेयरमैन कौन है, इनकी स्थापना कब हुई थी, इसका उद्देश्य क्या है, और ये सब चीज़ों को आपको उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई जो संस्थाएं हैं, क्योंकि आप उच्च शिक्षा विभाग में काम करने जा रहे हैं, इसलिए उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई, चाहे अपने राज्य की बात हो या फिर पूरे इंडिया लेवल की बात हो, उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई सभी बातें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद न्यू शिक्षा नीति है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 202022, है ना। तो उच्च शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति जो है 2020 एनईपी 2020 के जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जो बहुत सारे परिवर्तन लाने वाले हैं, उसको आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बारे में आपका एक निश्चित दृष्टिकोण होना चाहिए और उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके बाद अभी हाल ही में सरकार ने यह निर्णय लिया यूजीसी ने कि प्रत्येक महाविद्यालय अथवा विश्वविद्यालय जहां पर संभव है वहां प्रत्येक छह माह में एडमिशन होगा और स्टूडेंट का एडमिशन होगा और प्रत्येक छह माह में उन्हें परीक्षा देने का मौका मिलेगा। कुल मिलाकर जैसे आप कहीं एडमिशन लेना चाहते हैं, आप यदि एडमिशन नहीं ले पाए तो पहले आपका साल पूरा बर्बाद हो जाता था। तो अब क्या होगा, हर छः महीने में एडमिशन होगा और हर छः महीने में क्या होगा, आपका आपकी परीक्षा होगी। इससे क्या फ़ायदा है कि विद्यार्थियों का समय नष्ट नहीं होगा। तो इसके बारे में आप क्या इससे सहमत हैं या आप इससे असहमत हैं?
तो इसके क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा। इस टाइप के जो प्रश्न हैं जो उच्च शिक्षा से जुड़े हुए हैं, मेरा कहने का मकसद यह है कि उच्च शिक्षा से जुड़े हुए सभी मामलों में आपके, आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि आपके समकालीन समय में क्या चल रहा है, क्योंकि आप उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनने जा रहे हैं, इसलिए समसामयिक घटनाओं की आपको बहुत ही अच्छी जानकारी होनी चाहिए। और आपको एक और बता दूं, बहुत ही मेहनत से मैं लेक्चर और अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं, तो इसको आप शुरू से अंत तक जरूर देखें, प्रत्येक बात को अपने दिमाग में नोट कर लें। मेरे दो तीन लेक्चर्स हैं असिस्टेंट प्रोफेसर इंटरव्यू के ऊपर, उसको आप ज़रूर ज़रूर जाकर देखें। तो आपको किसी भी प्रकार के कोई मॉक इंटरव्यू आपको अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी बहुत सारे कोचिंग क्लासेस हैं जो ये सब चलाएंगे कि इंटरव्यू साक्षात्कार की तैयारी कैसे करें, ये करें वो करें, जिसमें अधिकांश लोग फेस भी नहीं किए रहते इंटरव्यू बोर्ड के अंदर में जाकर, वो भी आपको यहाँ पर गाइडेंस और वो देंगे, तो आपको कुछ पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं, मुझे नहीं लगता। और आपसे बस मेरी एक गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे जो जितने भी एपिसोड्स हैं इंटरव्यू के ऊपर उसे अप-, अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि मेरा जो अनुभव है प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, और मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस यदि मैं नहीं रहता तो मैं आपको यह वीडियो बनाकर आपको जानकारी भी नहीं देता रहता ना, चूँकि मैंने फेस किया इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यदि मैं इंटरव्यू में शामिल नहीं हुआ रहता तो मैं आपको ये बात जानकारी नहीं देता, क्योंकि ये सब अंदर की बातें हैं, ठीक है ना। इसके बाद एक क्वेश्चन है और भी बनता है, जैसे कुछ लोग दूसरी जगह नौकरी कर रहे होंगे या फिर कुछ स्कूल में जो शिक्षक होंगे, अब यहाँ असिस्टेंट अधिकांश लोग तो ऐसे ही रहते हैं, कोई टीजीटी होंगे, कोई पीजीटी होंगे, हिंदी के अलग-अलग जगह पढ़ा रहे होंगे, कोई अढाक में पढ़ा रहे होंगे, मतलब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स रहते हैं जो कई जगह जॉब छोड़ना छोड़ जॉब में रहते हैं। तो वो जॉब छोड़कर यदि यहाँ पर आना चाहते हैं तो यह प्रश्न बहुत ही कॉमन प्रश्न है कि भाई आप वो जॉब छोड़कर यहाँ पर क्यों आना चाह रहे हैं। तो आपको अपनी परिस्थिति के हिसाब से आपका उत्तर तैयार करना है। और कई बार छात्र यहाँ पर मेरे से ही अपना उत्तर पूछते हैं तो मैं उनको क्या बताऊंगा कि आपके नाम का क्या अर्थ है, आपको डिक्शनरी में देखना पड़ेगा, आपको अपने नाम का अर्थ है, सारी चीज़ें आपको देखनी है। तो आपको मैं शब्द को समय समय पर मैं यहाँ पर लिंक शेयर भी करते रहता हूँ, आप जाकर वहाँ पर खरीद सकते हैं, ठीक है ना। या कोई भी डिक्शनरी हिंदी की आपके पास अच्छी डिक्शनरी होनी चाहिए। अब ये प्रश्न तो हो गया कि भाई आप वो वाला जॉब छोड़कर यहाँ पर क्यों आना चाह रहे हैं। अगला क्वेश्चन इससे फिर बनता है कि भाई यदि कहीं आपको इससे अच्छा अवसर मिलता है तब आप ये जॉब छोड़कर चल देंगे क्या? तो इसके लिए आपको तैयारी करनी है, एक आदर्श टाइप का उत्तर आपको बना कर रखना है। आप ये कह सकते हैं कि भाई ये खुद ही बहुत बड़ा पद है, असिस्टेंट प्रोफेसर गस्टेड पोस्ट है और मेरी रुचि भी है तो मैं कहीं जाना नहीं चाहूँगा। इस टाइप का आप उत्तर आपको तैयार कर लेना है कि मुझे यह जॉब अत्यंत बहुत ज़्यादा पसंद है और ऑलरेडी गस्टेड पोस्ट में आप जा रहे हैं, यहाँ पर अच्छे पे स्केल में जा रहे हैं, सैलरी की भी कोई समस्या नहीं है आपको, अच्छा खासा सैलरी में अच्छी खासी सैलरी मिलेगी आपको और आप बहुत ही पवित्र वातावरण में रहेंगे महाविद्यालय के। तो इस तरह आपको अपना उत्तर तैयार करना है, ठीक है ना।
इसके बाद अभी जिस विश्वविद्यालय से आपने पढ़ाई की है उस विश्वविद्यालय के मौजूदा कुलपति कौन है, वाइस चांसलर क्यों है, कौन है, इन सब चीज़ों को आपको देखना है। इसके बाद यूनिवर्सिटी की जो ग्रेडिंग मिलती है, आप जिस यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं उसके वर्तमान में नैक की ग्रेडिंग क्या है, नैक करके ग्रेडिंग दिया जाता है यूनिवर्सिटी का, और नैक ग्रेडिंग क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ कि उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी बातों की जानकारी आपको अवश्य होनी चाहिए। जितने भी एजुकेशनल रिफॉर्म्स हैं, जितने भी शिक्षा के क्षेत्र में जो सुधार हो रहे हैं, जो नई नई पॉलिसीज़ आ रही है, या फिर अभी भारतीय दंड संहिता मतलब अभी नया हमारा वो आज चालू हुआ है, जो भी कंटेम्प्रेरी जो मैटर है, तो उन सारी चीज़ों के बारे में आपको क्या करना है, भारतीय न्याय संहिता, दंड संहिता जो भी है, तो उसके बारे में आपको जानकारी वहाँ पर आपको रखनी है। ये मतलब ये सामान्य ज्ञान भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरह मैंने संक्षेप में आपको बताया कि आगे भी यदि आप चाहेंगे तो अगर, अगर आप पसंद करें तो आगे भी मैं कुछ और एपिसोड आप लेकर आऊँगा, क्योंकि किसी भी प्रकार की मॉक इंटरव्यू यदि आर्थिक परिस्थिति आपके अलाउ करती है, आपके शहर में या सुविधा उपलब्ध है तो आप जाकर जरूर अपीयर, उसमें मैं आपको मना नहीं करता हूँ। लेकिन यदि आप मेरे तीनों दो तीन जितने भी लेक्चर्स मैंने अपलोड किया साक्षात्कार के लिए, जो मेरे व्यक्तिगत और व्यवहारिक और प्रैक्टिकल अनुभव पर आधारित है, यदि आप उसको देख लेते हैं तो उतना आपके लिए पर्याप्त होगा। बस आपको अपने आप को इम्प्रूव करते हुए चलना है और तुरंत आपको तैयारी चालू कर देनी है। आप लिखित परीक्षा के रिजल्ट का वेट मत करिए, चाहे आपका पेपर अच्छा बना हो या बुरा बना हो, उससे कोई मैटर नहीं करता। आप तैयारी चालू कर दीजिए। और मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि मेरा आज का यह लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा और बहुत कुछ आप लोगों को सीखने को मिला होगा। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख कर जरूर बताएं, इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। ऐसे ही बेहतरीन लेक्चर्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आते रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।